नमस्कार दोस्तों, सबसे पहले आप सभी लोगों को गणेश चतुर्थी की ढेर सारी शुभकामनाएँ। देखिए, इस वीडियो में बात करेंगे दोस्तों Supreme Court का जो जजमेंट था उसके ऊपर बात करेंगे और क्या कुछ नया अपडेट है इस पर बात करेंगे। साथ साथ बहुत से लोगों को धमकी भरा मैसेज आ रहा है, बहुत सारे एनबीएफसी वगैरह कर रहे होंगे, एनपीए यदि हो गया है तो देख लीजिए, और साथ साथ ब्याज माफ़ी से रिलेटेड भी देखिए। और जिनको 2021 में Moratorium में रिस्ट्रक्चरिंग मिल रहा है तो क्या उसको Moratorium पीरियड में इंटरेस्ट माफ़ होगा कि नहीं होगा, इन्हीं इन सब पॉइंट पर बात करें। अगर Supreme Court ने क्या कोई नया आदेश जारी किया है इनसे रिलेटेड या नहीं किया है, इन सब पॉइंट पर ध्यान से सुनते जाइएगा। सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन, यहाँ से वीडियो को लाइक शेयर कुछ पूछना हो कमेंट। चलिए जी, सबसे पहले बात करेंगे। सबसे पहले देखिए दोस्तों, आप ही लोगों में से कई सारे लोगों का कमेंट आया हुआ था। दो से तीन मिनट के अंदर वीडियो फिनिश करेंगे, शॉर्ट में बात करते जाएंगे। सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों JKM grand hotel Port Blair, यानी ये अंडमान और निकोबार से एक कमेंट आया हुआ है, इसके लिए स्पेशल वीडियो आएगी दोस्तों Arallywood टैग पर, जो आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। इनको दो साल तक रिस्ट्रक्चरिंग दे रहा है इंडियन ओवरसीज़ बैंक, ये एडवाइस मांग रहे हैं, इसके लिए डेडिकेटेड वीडियो आएगा। उसके बाद बात करते हैं जो बहुत से लोगों को कई सारे जो Loan कार्ड कंपनी है दोस्तों, जैसे इसके पास मैसेज आया हुआ जो गैलेक्सी कार्ड ने इसके ऊपर, ये देखिए पुलिस केस करने की धमकी दे रहा है इनके ऊपर, ठीक है, मैसेज भी आया हुआ है इनके पास, तो इस पर भी बात करें। ये आपको केवल प्रेशर आपके ऊपर बना रहा है ताकि आप उसका पैसा दे दें, और दूस और पैसा यदि लिए हैं तो देना तो चाहिए आपको, और नहीं है तो उनको बोलिए Moratorium या रिस्ट्रक्चरिंग दे देगा। दूसरी बात बात करेंगे दोस्तों, कोरोना का जो थर्ड वेव है, अभी एक इनसे भी यानी कोविड नाइन्टीन से भी काफ़ी घातक बीमारी है, निपा करके है, निपा वायरस। देखिए निपा वायरस, ये न्यूज़ एटीन का एक खबर है, इसको भी कोशिश करेंगे शॉर्ट में कवर करने का। उसके बाद राजस्थान सरकार ने वोडाफोन आइडिया के ऊपर दोस्तों सत्ताईस लाख रुपए का पेनाल्टी लगाया है, ध्यान से सुनिएगा यहाँ। और यदि ये पेनाल्टी सत्ताईस लाख रुपया नहीं भरता है वोडाफोन आइडिया एक महीने में, तो उसको यहाँ पर इस सत्ताईस लाख रुपये पर ब्याज देना पड़ेगा। इसका मतलब साफ साफ हो गया, ये सत्ताईस लाख रुपया क्या Loan में कन्वर्ट हो जाएगा, जिसकी वजह से इसको सरकारी, ये जो सरकार का जुर्माना लगाया हुआ सरकार ने, तो फिर इनको सरकार को इस पर ब्याज भी देना पड़ेगा वोडाफोन आइडिया को, यानी वोडाफोन आइडिया वाले सरकार को ब्याज भरेगा यदि ये सत्ताईस लाख रुपया सर नहीं जमा करता है राजस्थान सरकार को। तो समझ के बात को, ये बात ये बात होगी। चलिए जी आगे बात करते हैं दोस्तों। सबसे पहले आते हैं जरा Supreme Court का जो ऑर्डर है उस पर बात कर दिखाते हैं आपको। देखिए सबसे पहले जान लीजिए, Supreme Court ने तेईस मार्च 2021 के बाद जो फाइनल जजमेंट आया था, उसके बाद Supreme Court ने Loan Moratorium, ध्यान सुनिएगा यहाँ पर, Loan Moratorium एनपीए पर हो गया, Loan Moratorium हो गया, फिर एनपीए पर हो गया, इंटरेस्ट ऑन इंटरेस्ट वगैरह पर हो गया, इन सभी चीज़ों पर कोई भी आदेश नहीं जारी किया हुआ है Supreme Court में। जो फाइनल जजमेंट था दोस्तों तेईस मार्च 2021 के बाद जो जितने भी मामला आता गया वो पिटीशन चला गया कहाँ, Finance मिनिस्ट्री के पास, RBI के पास रिप्रेजेंटेशन, सेंड करने के लिए, यानी पॉलिसी मैटर Supreme Court ने बताकर बताकर बोला जो आप कंसर्न अथॉरिटी के पास पहुंचिए और वहां से डिमांड कीजिए, जो कोई भी आपकी रिप्रेजेंटेशन है उसको सबमिट कीजिए, ठीक है। लेकिन पॉलिसी मैटर में Supreme Court ने दखल देने से इनकार कर दिया, बात हो गई। लेकिन अब देखिए जिस तरह से Supreme Court ने 23 मार्च 2021 को और 3 सितंबर 2021 को, 3 सितंबर 2000, माफ़ी चाहेंगे, 3 सितंबर 2021 नहीं यार, 3 सितंबर 2020 को क्या लगा था दोस्तों, इंटरिम ऑर्डर लगाया था ताकि कोई भी Loan NPA नहीं किया जा सके, ठीक है। और ये जो इंटरिम ऑर्डर था दोस्तों, ऑनरेबल Supreme Court ने 23 मार्च 2021 को जैसे ही फाइनल जजमेंट आ गया वैसे ही ये इंटरिम ऑर्डर क्या हो गया दोस्तों, ये ख़त्म हो गया, ठीक है। यही यही बात यहाँ पर ये जजमेंट का कॉपी में लिखा हुआ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वेबसाइट दिया, वहाँ से ओपन कर सकते हैं, या तो पीडीएफ हम लोग की वेबसाइट पर भी अवेलेबल है। अब दूसरी बात, Supreme Court ने सुनवाई करते हुए क्या कहा था, Supreme Court ने सुनवाई करते हुए कहा था देखिए जी, compound interest, interest on interest या पेनल इंटरेस्ट सब बराबर ही है। ये जिसका भी Loan 10 करोड़ से ऊपर का है उसको भी वापस करना पड़ेगा। तो ये आपकी या तो EMI में कम होकर आ गया होगा या आपका प्रिंसिपल आउटस्टैंडिंग जो है, प्रिंसिपल अमाउंट जो है उसमें ये मैंने उसमें ऐड कर देगा तो आपका प्रिंसिपल घट जाएगा, ठीक है। ये वाली बात हो गई, ये करके आ गया होगा। जिसका नहीं आया होगा तो Loan अकाउंट का स्टेटमेंट निकाल के देखिएगा, आपको उधर साफ साफ दिख जाएगा। चलिए ये बात हो गई। अच्छा, इसमें इस पर एक और बात आ गई, Supreme Court ने सुनवाई करते हुए कहा देखिए जी आपकी जो डिमांड है Moratorium एक्सटेंशन का और एनपीए पर ग्रेस पीरियड और देने का, देखिए extend invocation of resolution this this and this, ये सारी चीज़ें, तो ये सारा चीज़ जो है दोस्तों Supreme Court ने खारिज कर दी, जो Moratorium बढ़ाया नहीं जा सकता एनपीए पर और फर्दर ग्रेस पीरियड नहीं दिया जा सकता, ये सब बात है। कहने का मतलब क्या है दोस्तों, जिस Supreme Court का जैसे ही फाइनल ऑर्डर आया उसके बाद से इंटरिम ऑर्डर ख़त्म हो गया, Moratorium एक्सटेंशन नहीं हुआ। RBI का रिजोल्यूशन फ्रेमवर्क टू जीरो के रिजोल्यूशन फ्रेमवर्क टू जीरो के तहत आप Moratorium या रीस्ट्रक्चरिंग ले सकते हैं दो साल तक के लिए, ठीक है। और ये बहुत से लोगों को Moratorium Restructuring मिल भी रहा है, आप लोग कमेंट करके बता ही रहे हो। और साथ ही साथ अभी कुछ देर के बाद हम लोग डिस्कस करेंगे, ये देखिए Port Blair J K M hotel Port Blair से आया हुआ है कमेंट, इनके इनके ऊपर बात करें क्योंकि इसको इंडियन ओवरसीज़ बैंक देखिए दोस्तों दो साल का रीस्ट्रक्चरिंग दे रहा है। इसका कौन सा Loan है दोस्तों, एमएसएमई Loan है, ध्यान से देखिएगा, इसका एमएसएमई Loan है, होटल है तो इन्होंने अपना बिजनेस व्यापार करने के लिए Loan लिया हुआ है, ठीक है। तो Arallywood टेक पर देखिएगा वीडियो, इसी के साथ शुरू करते हैं फिनिश। Thank you.